दोस्तों, टाइगर की तो हवा निकल गई, टाइगर तो धड़ाम हो गया। मतलब सत्रह दिन में इसका जो कलेक्शन आया है, सत्रहवें दिन का कलेक्शन बताने लायक नहीं है, मैं क्या ही बताऊं। सत्रहवें दिन कुल जमा कलेक्शन हुआ दो पॉइंट जीरो फाइव करोड़, यानी कि दो करोड़ लगभग पाँच लाख रुपए इस फिल्म ने कमा लिए हैं। अब बताइए, फिल्म का कलेक्शन रेंग रहा है, बढ़ नहीं रहा है, रेंग रहा है। वर्ल्ड वाइड अगर हम बात करें तो चार सौ सत चार सौ छियालीस करोड़ कुल जमा पूंजी, चार सौ अड़तालीस करोड़ इसका कलेक्शन हो चुका है। फिल्म का बजट ही तीन सौ करोड़ रुपए है। देखा जाए तो भाई लोग जो है इस फिल्म का जो है महोत्सव मना चुके हैं कि फिल्म जो है काफ़ी पैसे पीट रही है, कमा चुकी है, लेकिन वैसा कदापि नहीं है। फिल्म जो है धीरे धीरे रेंग रही है। देखा जाए तो इसके पहले जो गदर और जवान आई थी उनके मुकाबले ये फिल्म कहीं ज़्यादा पीछे रह गई है। दोस्तों, गदर ने लगभग 500 करोड़ के आंकड़ों को धड़ल्ले से छू लिया था। ये फिल्म 500 आंकड़े करोड़ के आंकड़े को छूने के लिए पानी मांग रही है। पानी क्या, मैं क्या बताऊं, बहुत कुछ मांग रही है। ऑडियंस मांग रही है कि ऑडियंस बढ़ जाए और लोग इसको देखने जाएं। क्या है इस टाइगर थ्री में, कैसे ये फिल्म जो है माउथ पब्लिसिटी की नहीं हो पाई या फिल्म लोगों को अच्छी नहीं लगी। इतने सितारे इसमें दिखाए गए हैं, उनके बावजूद ये फिल्म आगे ज़्यादा मजबूत स्थिति में नहीं दिख रही है। इसका कोई ना कोई तो कारण होगा। टाइगर थ्री में बेहतरीन एक्शन दिखाया गया है, हॉलीवुड का खतरनाक एक्शन उठा करके इसमें डाल दिया गया है। हॉलीवुड से स्टंट मैन बुलाए गए, हॉलीवुड से स्टंट कोरियोग्राफर बुलाए गए, विदेश की खूबसूरत सरजमी पे, विदेशों की खूबसूरत लोकेशंस पे इसको शूट किया गया। जैसा कि मैंने पहले बताया, इसको इस्तांबुल और वियना जैसी खूबसूरत जगहों पे शूट किया गया, लेकिन फिर भी फिल्म ये पानी मांग रही है बॉक्स ऑफिस की टिकट खिड़की पे। ऑडियंस नहीं आ रही है। और ऑडियंस क्यों नहीं आ रही है वो भाई ऑडियंस जाने, क्योंकि वो ऑडियंस भी काफ़ी पढ़ी लिखी समझदार है, हर तरह की फिल्में नहीं देखती है। सलमान भाई की ये फिल्म जो है अच्छी है कई लोगों के कथनानुसार, लेकिन हमको लगता है कि फिल्म की जो जनता है वो शायद इस फिल्म को उतना नहीं पसंद कर रही है। हमारी बेस्ट विशेष फिल्म के टीम के साथ है कि भाई फिल्म कामयाब हो और 500 करोड़ की क्लब को जल्दी से छू ले। और इसी के साथ ही वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्ते, जय श्री राम।